पौराणिच समय की बात है, एक बार राजा बली ने टीनों धोकों पर अपना अधिकार स्थावित कर दिया, इंदर था देवताउं को स्वर्ग से निकाल दिया गया, यग्य पूजा पाठ बंद कर दिये गए, देवताउं को फटक ने लगे और बहुत तुखी हुए, यग्जभाग सम्मान न मिलने से उन्होंने भगवान विश्ण से अपनी विपत्ति से छुडाने के लिए बिंती की उन्होंने कहा कि श्वर्ग में अशुरों के आजाने से चारों और पाप और आत्याचार बढ़ गई है देवताओं के लिए तीनों लोकों में रहने का कोई स्थान नहीं है ऐसे में भी क्या करें उधर राजा बली को सुक्लाचारी ने बताया कि यदि सौय अग्य पूरे कर लेगा तो वह हमेशा के लिए इंद्र के शमान श्वर्ग का राजा बन जाएगा कोई फिर उस से उसका अधिकार न ले सकेगा राजा बली ने सौय अग्य करने का मिश्चय किया निरानव्य अग्य पूरे हो चुके थे और जैसे ही सोवा अग्य अग्य प्रारंब हुआ भगवान विश्णु बावन अंगुल के वामन देवता बन कर राजा बली की यग्य साला में पहुँच गए उन्होंने भिक्षाम देह भिक्षाम देह इस प्रकार कहा राजा बली ने वामन देवता को अपने पास बुलवाया तता दान में उनकी इच्छा पूछी वामन देवता बोले कि हे राजा बली मुझे मात्र तीन पग भूमी की आवश्यकता है यह सुनकर राजा बली हस्ते वोई बोले कि आप तीनों लोकों के श्वामी राजा बली के सामने खड़े हैं आप भिक्षामें कई गाओं कई पशुप बहुत सा अनाज और फेर सारा द्रव्य दान स्वरूप मांग सकते हैं वामन देवता ने कहा कि उन्हें यहां से मात्र तीन पग भूमी ही चाहिए अब तक सुक्राचारी जान चुके थे कि श्वयम भगवान विष्ण वामन देवता का रूप लेकर राजा बली की यक्षाला में आये हैं उन्होरे राजा बली सी भगवान भामन देवता को दान न देने के लिए कहा परंद राजा बली दान देने का निश्चे कर चुके थे राजा बली ने तीनों लोकों के भगवान विष्ण को समण कर अपने हाथ में जब लेकर संकल्ब किया कि वे बामन देवता को तीन पग भूमी दान करने के लिए कृत संकल्ब है भगवान बामन ने अपने श्वरूर को बढ़ा कर एक पग में शंपून भूमंडर को तथा दूसरे में समस्ता का समंडर को नाप लिया दो पग में राजा बली का समस्त राज बामन देवता का हो चुका था अब वे राजा बली से बोले कि राजा बली तुम्हारे पास अब दान देने को कुछ भी सेश नहीं है मैं अब अपना तीसरा बग कहां रखूं राजा बली मिल्कुल भी उदास नहीं होए उन्होंने भगवान बामन से तीसरा बग अपने शिर में रखने को कहा भगवान बामन ने राजा बली की प्रात्ना को फिकार कर अपना तीसरा पग राजा बली के शिर में रख दिया भगवान का पैर लगते ही राजा बली सीधे पातार लोग पहुँच गई बामन दिर्ता ने कहा कि हे राजा बली आपसे तुम सदैव पातार लोग की स्वामी रहोगी राजा बली की दान बीरता देखकर भगवान पिश्ण बहुत प्रसंद हुई उन्होंने राजा बली सी अपनी मनो कामना अर्थात मन की इच्छा स्वरूप बर्दान मांगने को कहा राजा बली ने कहा कि आप सदैव मेरे द्वार पर खड़े रहना और मैं सदा आपको निहारता रहूँ भगवान नित्थास्त अर्थात तुम्हारी मनो कामना पूरी हो ऐसा कहा और तब से भगवान विश्णु राजा बली के द्वार पर खड़े रहे उधर माता लक्षमी को जब पता चला कि उनके पतिदेव भगवान विश्णु राजा बली के द्वार पर खड़े हैं उन्होंने राजा बली को भाई बनाने का निश्चेकर रासातल में पहुँच राजा बली के हात में रखा शूत्ररतात राकिवाने राजा बली ने बहन लक्ष्मी को अपने लिए दक्षना में कुछ मागने को कहा माता लक्ष्मी ने कहा कि भईया आप मुझे विष्ण को दान स्वरूर दे दें राजा बली ने बहन लक्ष्मी को दान स्वरूर भगवान विष्ण को दे दिया तभी से रक्षा बंधन के इस पावन सुत्र को हाथ में कलावा रक्षा सुत्र बात्ते हुई रोहित पंडित निम्ने स्लोग का उच्चारण करते हैं येन बद्धो बनी राजा दान बिंद्रो महावलह तेन त्वाम रक्षबद्नामी रक्षेमा चलमा चलह तब से रक्षा बंधन मनाने का पर्व चला रहा है अगर आपको इस तरह की पौरानिक रक्षा बंधन जुड़ी वी जानकारी से जुड़ना है और दूसरी कोई पौरानिक कथा इस सम्द में जाननी है तो मेरे वीडियो को आपको लाइक और सब्सक्राइब करना होगा धन्य आपको भीड़ना है